पूलिस दरोगा थानेदार अरे चुप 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 चप बैठो काईला भी हो ली गा रहा है पकड़ाएंगे तो तुम समझना ठीक ना आरे चालो ना आमको देखिये कर छोड़ देगा रुको रुको गाड़ी साइड करो अरे क्या बात बोलिए तो हम बोले ना गाड़ी साइड करने के लिए पहले सुन तो लिजिए हमरा उपर तक पहुँच है अपना ही चिनते हैं काहे गाड़ी या काचा भी जो बर्द सती चिनते हैं बड़ी बन आते हो हीरों कहे लड़ाते हो जुबन पूरे पचीस हजार का अभी तेरा कोटे गाचालार अरे बाप रे बाप पचीस हजार का फाइन बीस हजार में तो गाड़ी ये लिए हैं इससे अच्छा तो दूसरा गाड़ी ले लेंगे अरे अब पचीस हजार का फाइन केशे कर दिये हेलमेट लाइसेंस नहीं है परदूसन पेपर नहीं है गाड़ी में हवा नहीं है और एगो आईना भी नहीं है कहां जाएगा इसका माई टाम इसका मोजबू भी फट्टल है सुनो ज्यादा बोलोगे न तो और फाइन बढ़ जाएगा समझे एह बोलो अपना नाम और गाड़ी का नमबर अभी तुम्हारा चलान कड़ देते हैं गाड़ी है बंगाल का नमबर तीन जीरे नाइन है अच्छा अच्छा आगी बताओ गाड़ी है बंगाल का नमबर तीन जीरे नाइन है बीस हजार का गड़ी है होई पाचीस हजार का फाइन है लाईसेंस हेला मेकता नाही मज़ो तेरा फटल है फटल है? हाँ, लाईसेंस हेला मेकता नाही मज़ो तेरा फटल है बहुते ज़्यादा बोलाते हो मार तेरा घटल है मार क्या घटल है मैडम? 100-100 मिटर पर जब लाईसेंस चेक होता है तो 100-100 मिटर पर सिविर भी लगबा दिजे लाईसेंस बनवाने के लिए लाईसेंस बनवाने में कितना परिशानी होता आपको पता है माथा खराब हो जाता है अरे सुनो, मैडम से मूझ क्यों लगाते हो? आओ तुमको गाड़ी के पिछे समझाते है अरे बहस करने से कोई फाइदा है? जाओ माफी मांग लो और कम बेसी करके यहां से निकल जाओ अच्छा ठीक है आज दिन के बाद माईडम बीना हेलमेट के चालाई वैनाई गाड़ी आहां लेहला पाचास रुपिया छोडिदा गाडिया कारिदा हो राहां लेहला पाचास रुपिया छोडिदा गाडिया कारिदा हो राहां कम से कम देदो हमको 500 रुप आई या बोत्ति या लो मान कम से कम देदो हमको 500 रुप आई या बोत्ति या लो मान हेलमेट पोहन करचा लानाय अब गाड़ी सुरा काची तरा है गाजा उतना नहीं है मैडम 100 रुपिया है ले लीजे सुनो ना तुम्हारा बात ना मेरा बात 300 रुपिया दो और जल्दी भागो लीजिये लेकिन ये 300 रुपिया रखे थे गल्फ्रेंड को घुमाने के लिए ले लीजे लेकिन मैडम लाइसेंस बनवाने में जो दिक्कत होता है इस बात का ध्यान रखेगा ऐसे आप लोग हेलमेट का जाज करते हो बहुत अच्छा है इससे लोगों का जान सुरचीत रहता है हाँ ठीक है ठीक है इस बात को हम सरकार तक पहुंचाएंगे